हेलो एब्रीवन आज के इस वीडियो में जिप लगाना सीखेंगे वो भी अंडरग्राउंड इस तरह की जिप हमारी कुशन कपर के उपर लगती है जिप ले लेनी है यहां पर और दो पीस लिये हैं कपड़े के कपड़े के इस पीस को इस तरह से फोल्ड कर लिया है और प्र और इस तरह से कपड़े को यहां पर सेट करके रखना है और सिलाई लगा देनी है तो यहां पर किनारे से हमें इस तरह सिलाई लगानी है यहां पर मैं एक फुट का यूज कर रही हूं दो फुट से भी हमारी यह सिलाई लग जाती है तो इस तरह हमें यह सिलाई लगा देन यहां तक और इसके बाद यहां पर इस तरह से पल्टना है और दूसरा पीस लेना है दूसरे पीस को भी इस तरह बराबर करके रखना है दोनों को और यहां पर किनारे से सिलाई लगा देंगे तो जब तक हमारी सिलाई लग रही है यह जिप लगाने का ट्रेक आपको अच्छ का मार्क कर लेना है और यहां से लगा लेनी है सीधी लाइन सीधी लाइन लगने के बाद अब इस कपड़े को यहां से इस तरह से फोल्ड करना है और इस कपड़े के उपर इस तरह से यहां पर ऐसे कपड़े को अच्छे से सेट कर देना है और इस तरह से हमें यह फोल्ड करन है तो सिलाय लगाने से पहले हमें रनर अंदर को कर लेना है और यहां पर इस तरह सेट कर लेंगे यह निशान है यहां पर मैं निशान लगाऊंगी इस तरह से इसके उपर और यहां भी निशान लगा लेंगे निशान लगने के बाद अब यहां से सिलाई लगानी है इस तरफ को मुनना है और इस तरह सीधी लाइन लगा देनी है सिलाई की और यहां से टर्न करके यहां तक सिलाई लगा देंगे तो यह सारा हम मशीन पर देखेंगे इस तरह से यहां पर लगाई है और टर्न करनी है मशीन और यहां पर ऐसे लगाएंगे और फिर से कपड़े को गुमा लेना है और यहां से सीधी इस तरह से सिलाई लगा देनी है तो यह सिलाई हमारी यहां तक इस तरह लगी है और इस तरह टर्न कर लेना है और फिर से यहां पर ऐसे सिलाई लगा देनी है और यहां से किनारे से सिलाई लगा देनी है तो यह हमारी इस तरह सिलाई लगी है और जिप हमारी यहां पर अंदर चले यही है इस तरह देखिए हमारी यह जिप पूरी डगगी है बाहर बिलकुल नहीं दिखाए देगी इस तरह इसे हमें खोल जा चड़ा सकते हैं और इस तरह हम यह अपना कुशन कबर का बैक साइड का है तो इस तरह आप कुशन के उपर जिप लगाएंगे बहुत ही अच्छी पिटि